गाइज, जाने अनजाने में या तो भूल चूक से या तो फिर आपके घर के जो मेंबर हैं, बच्चे हैं या तो फिर भाई बहन जो भी हो, उनके गलती से या तो आपके गलती से आपके फ़ोन में इस तरह से लॉक लग गया है, चाहे वो लॉक हो, pattern हो, pin हो, password हो, फिंगरप्रिंट और फेस लॉक भी। जी हाँ, कोई भी लॉक हो, किसी भी तरह का लॉक हो और आप उस लॉक को आप खोल नहीं पा रहे हैं, Unlock नहीं कर पा रहे हैं, तो इस वीडियो में आपको सिखाने वाले हैं कि कैसे Unlock किया जाता है किसी भी फ़ोन को। एंड्रॉयड होना चाहिए, स्मार्टफोन होना चाहिए। यहाँ पे देख रहे हैं मेरे हाथ में एक स्मार्टफोन है जो यहाँ पे लॉक है, जो लॉक है यहाँ पे pattern लॉक लगा हुआ है। इस pattern को हम आपके सामने, जी हाँ, इसी वीडियो में आपके सामने इसको Unlock करेंगे, वो भी विदाउट डेटा लॉस, बिना कंप्यूटर के हेल्प से। इसमें कंप्यूटर नहीं चाहिए, इसमें इंटरनेट नहीं चाहिए, इसमें किसी भी एक्स्ट्रा एप्लीकेशन भी नहीं चाहिए, यानी कि सॉफ्टवेयर नहीं चाहिए। आपको हम सर्विस सेंटर भी नहीं जाने देंगे। अगर आप इसी काम के लिए सर्विस सेंटर जाओगे तो आपका काम होगा, लेकिन वहाँ पे आपका डेटा नहीं बचेगा, वहाँ पे डेटा लॉस कर देता है। डेटा लॉस इसलिए करता है कि पहले तो आपको फ़ोन को Unlock करेगा और उसके बाद आपका फ़ोन को वो रीसेट मार करके दे देंगे, ताकि हम सबको ये लगता है कि हमारा फ़ोन को Unlock किया गया है और हमारे फ़ोन में काम किया गया था। फ्रेंड्स, सर्विस सेंटर का जो इंजीनियर है कैसे किसी भी फ़ोन को Unlock करते हैं सीख लीजिए। यहाँ पे देखें लॉक है, तो जब भी आप लॉक में जाओगे तो आपको एक इमरजेंसी कॉल दिखेगा, आपको यहाँ पे इस तरह से सेलेक्ट कर देना है। जैसे जैसे ही सेलेक्ट करोगे यहाँ पे एक पेज ओपन होगा, इमरजेंसी कॉल्स ओनली का पेज देख रहे हैं। इसी पेज पे आपको ये कोड इंटर करना है, इसी पेज पे आपको ये कोड इंटर करना है। पहले इसको बोलते हैं हिडन सीक्रेट कोड। जैसे ही ये कोड इंटर हो जाएगा और लास्ट में स्टार और हैज लगाना नहीं भूलिएगा। देख रहे हैं शुरू में स्टार हैज है और लास्ट में स्टार हैज है। इस कोड पे, इस कोड पे क्या करना है, इस तरह से कॉल करना है। आपको यहाँ पे थ्री टाइम्स करना है। जैसे ही आपको थ्री टाइम्स कंप्लीट हो जाएगा, इस कोड को यहाँ से इस तरह से इरेज, इरेज कर देना है। इरेज कर दिया मैंने। इरेज करने के बाद अब यहाँ पे एक फाइनल कोड है जिसको बोलते हैं मास्टर अनलॉकिंग कोड, और यहाँ पे हैज प्रेस कीजिएगा। देख रहे हैं जैसे ही मैं हैज प्रेस किया ये फ़ोन चला गया इंजीनियर मोड में। तो फ्रेंड्स, इसी पेज का सर्विस सेंटर का जो इंजीनियर है हेल्प लेते हैं और इसी पेज से हम लोगों का फ़ोन को Unlock कर करके देते हैं और हम लोगों पे पैसे भी चार्ज करते हैं। तो फिलहाल सीखिए कि कैसे Unlock किया जाता है और आपका पैसा भी बचेगा, टाइम भी बचेगा, डेटा भी बचेगा। अब देखिए यहाँ पे बहुत सारा देख रहे बहुत सारा पेज ओपन हो गया है, बहुत सारा ऑप्शन है, लेकिन सारे ऑप्शन में इंटर नहीं करना है। ऊपर से नंबर फोर पे दिया हुआ ऑप्शन है जिसका नाम है मैनुअल टेस्ट, इसको क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से सेलेक्ट करते हुए सेकंड पेज में चलाना है जिसका नाम है डिवाइस डबिंग। अब यहाँ पे क्या करना है, जो देख रहे हैं यहाँ पे सबसे नीचे में जो देख रहे हैं एम सेंसर, एम सेंसर को इसको, इसको क्लिक कीजिएगा इस तरह से। और यहाँ पे ये देखना है कि आपका एक्स और वाई और जेड इस तरह से फास्ट मूव हो रहा है कि नहीं हो रहा। जब फास्ट मूव हो रहा है तो यहाँ पे पाँच सेकंड होल्ड करना है। पाँच सेकंड होल्ड करने के बाद इसको बैक कर देना। मेरा पाँच सेकंड हो गया है। बैक करने के बाद प्रॉक्सीमीटर सेंसर टेस्ट को क्लिक करना है और सेकंड ऑप्शन को प्रॉक्सीमीटर कैलिब्रेशन इसको क्लिक कीजिए करेंगे तो यहाँ पे इस तरह से पेज ओपन होगा। देख रहे हैं इस तरह से पेज, इस पेज को यहाँ पे ओके कर देना है और आपको यहाँ पे इस तरह से थ्री टाइम्स करना है। थ्री टाइम्स करने के बाद यहाँ से बैक करेंगे। अब बैक करने के बाद सेंसर को देख रहे हैं, sensor self test and calibration, इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पे दो सेंसर है, जो दोनों sensor operation not start mode में है। ये दोनों को स्टार्ट मोड में कीजिए इस तरह से। जैसे ही करोगे तो एक टेस्ट पास करके आएगा, अगर नहीं आएगा तो फिर से हमको ट्राई करना होगा। तो देखिए दोनों फेल हो गया है। जब तक ट्राई करेंगे जब तक कोई एक सेंसर इस तरह से टेस्ट पास करके नहीं आ जाएगा। देख रहे हैं अब इस सेंसर का नाम याद रखिएगा ना। देखिए उस इस सेंसर का नाम है जो टेस्ट पास हुआ है उसका नाम है जायरोस्कोप, जो फेल हुआ एक्सेलेरोमीटर। तो हमको फेल वाला से मतलब नहीं है, हमको पास वाला से मतलब है। तो पास जो हुआ है उसका नाम है जायरोस्कोप। तो यहाँ से बैक कीजिएगा। उसके बाद सेंसर ऑफसेट टेस्ट, इसको क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे चार ऑप्शन है, यहाँ पे आपको अब सर्च करना होगा। जो सेंसर आपको पास मिला है उस सेंसर का नाम यहाँ पे सर्च कीजिए। वहाँ पे सेंसर जो पास हुआ था जायरोस्कोप, तो यहाँ पे देख रहे हैं जायरोस्कोप सबसे ऊपर में है, देख रहे हैं। तो जायरोस्कोप का सबसे लास्ट वाला डिजिट यहाँ पे चेक कीजिए, सबसे लास्ट का डिजिट है सेवन, देख रहे हैं यहाँ पे सेवन है। तो आपको सेवन टाइम्स यहीं पे क्लिक करना है इस तरह से, one two three four five six seven, seven times यहाँ पे क्लिक करने के बाद जितना डिजिट रहेगा उतना ही बार आपको क्लिक करना। अगर फोर रहेगा तो फोर बार क्लिक करना करना है। ध्यान से सुनिए और ध्यान से देखिए। उसके बाद जैसे ही ये कंप्लीट हो जाएगा यहाँ से इस तरह से बैक करेंगे और सबसे लास्ट में इस तरह से स्लाइड करते हुए एक अदर्स नाम का पेज मिलेगा। उसके बाद क्या करना है, देखिए read write a pattern lock test, इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पे ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपका फ़ोन इस तरह से रॉन्ग password reset मोड में चला जाएगा। जैसे ही चला जाएगा तो उसके बाद क्या करना है, रीडिंग रीसेट कंप्लीट इंडिकेटर यहाँ पे चेक करके क्लिक करके चेक कर लेना है कि पास है कि नहीं है। जब जैसे ही यहाँ पे पास मिलेगा होम मेनू बटन को क्लिक कीजिएगा और देखिएगा कि ये फ़ोन Unlock हो जाएगा। तो चलिए हम क्रॉस चेक करते हैं ये फ़ोन Unlock हुआ कि नहीं हुआ। देख रहे गाइज लाइव रिजल्ट आपके सामने है। ये फ़ोन Unlock तो हुआ ही और इस फ़ोन में जितने भी डेटा है, एप्लीकेशन है, वो सारा इसमें अवेलेबल है, मौजूद है। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही शानदार ट्रिक है, आप भी ट्राई कीजिए, आपका फ़ोन घर बैठे Unlock हो जाएगा, आपका पैसा भी बर्बाद नहीं होगा और आपका डेटा भी लॉस नहीं होगा। तो फ्रेंड्स अगर आपका हो गया है अभी तक तो वीडियो को लाइक और शेयर करके जाना, नहीं हुआ है उस केस में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए कमेंट कीजिएगा, हमारी टीम आपको चौबीस से अड़तालीस घंटे में हेल्प कर देगी। अगर आप चाहते हैं जल्द से जल्द सोल्यूशन और रिप्लाई तो आप हमारे ज्वाइन के बटन को क्लिक कीजिए। जैसे ही आप ज्वाइन कीजिएगा तो हमारी टीम की ओर से हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन दिया जाएगा फास्ट में। तो thanks for watching Santech Info and bye bye.